हाँ। हेलो गाइस, आज का हमारा नाइन्थ LECTURE है और इस LECTURE में हम इंसेक्ट के विंग के बारे में पढ़ेंगे। इस LECTURE को हमने दो भागों में डिवाइड कर दिया है। आज का पार्ट वन है जिसमें हम WING VANATION के बारे में पढ़ेंगे और पार्ट टू भी इसका आएगा जिसमें हम विंग्स के कपलिंग और उसकी मॉडिफिकेशन के बारे में पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का LECTURE। वर्टिब्रेट एनिमल जो है उनमें इंसेक्ट है जिसमें से जिसमें विंग्स पाए जाते हैं। इंसेक्ट ही ऐसा है जिसमें विंग्स पाए जाते हैं और इंसेक्ट में भी एडल्ट स्टेज में विंग्स पाए जाते हैं। इंसेक्ट में normally two pair of wing होते हैं, फोर विंग और हाइंड विंग, लेकिन कुछ एक्सेप्शन भी है जैसे कि डिप्टेरा, इनमें वन पेयर ऑफ विंग होते हैं और हाइंड विंग जो है इनमें रिड्यूस्ड होते हैं जिसे हम हाल्टेयर बोलते हैं। कुछ प्रिमिटिव इंसेक्ट जैसे कि सिल्वर फिश हो गया, स्प्रिंग टेल्स हो गया, इनमें विंग्स नहीं पाए जाते हैं, इसीलिए हम इनको एप्टेरस बोलते हैं। जिनमें विंग्स नहीं पाए जाते हैं उनको हम एप्टेरस बोलते हैं। एक्टोपैरासाइट जैसे कि हेड लाउस, पोल्ट्री लाउस, फ्ली, ये सेकेंडरी विंगलेस होते हैं और आंट और टर्माइट जो है इनमें विंग्स जो है वो डेसिडियस टाइप के होते हैं, मतलब बाद में इनमें विंग जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। विंग्स जो है टेरोथोरेसिक सेगमेंट पर बॉर्न होते हैं। टेरोथोरेसिक सेगमेंट मतलब कि मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स, मीजोथोरेक्स और मेटाथोरेक्स पर ही विंग्स पाए जाते हैं और इन दोनों को मिलाकर हम टेरोथोरेक्स बोलते हैं। विंग्स फ्लैट होते हैं, डबल लेयर एक्सपांशन होते हैं ये बॉडी वॉल का, और इनमें डोर्सल और वेंट्रल लेमिला होती है जिनका स्ट्रक्चर जो है वो इंटेग्यूमेंट के ही जैसा होता है। दोनों ही डोर्सल और वेंट्रल लेमिला ये ग्रो होती है और फ्यूज हो जाती है एक साथ में। कुछ लाइंस जो है वो फ्यूज नहीं होती है, बाकी सब फ्यूज हो जाते हैं एक साथ। और एक ये चैनल बना लेते हैं। ये चैनल जो है ट्रेकिया, नर्व और ब्लड को एक पैसेज प्रोवाइड करते हैं। विंग्स जो है वो ब्लड से न्यूरिश्ड रहते हैं, ब्लड सर्कुलेशन होता है इनमें वेंस के द्वारा विंग्स में। जो चैनल की वॉल है ये बाद में ठीक होकर वेन या नर्व बना लेती है। ये जो चैनल है इसकी वॉल बाद में ठीक होकर वेंस या नर्व बना लेती है। अब हम पढ़ते हैं WING VANATION के बारे में। जो अरेंजमेंट है वेंस का विंग के ऊपर उसे ही हम वेनेशन बोलते हैं, इसीलिए हम इसको विंग्स, WING VANATION बोलते हैं क्योंकि विंग्स पर वेंस का जो अरेंजमेंट हम पढ़ते हैं उसे हम WING VANATION बोलते हैं। इसका इंसेक्ट क्लासिफिकेशन में यूज़ किया जाता है।
विंग्स में लॉन्गिट्यूडनल वेन होती है और क्रॉस वेन्स भी होती है। तो हम पहले लॉन्गिट्यूडनल वेन के बारे में पढ़ लेते हैं। लॉन्गिट्यूडनल वेन का ऊपर से नीचे अरेंजमेंट कुछ इस प्रकार से होता है, जैसे कि ऊपर सबसे पहले कोस्टा रहती है, उसके नीचे सब कोस्टा, उसके बाद रेडियस, उसके बाद रेडियल सेक्टर, उसके बाद होता है एंटीरियर मीडियल मीडिया, फिर पोस्टीरियर मीडिया, एंटीरियर क्यूबिटस, उसके बाद पोस्टीरियर क्यूबिटस और उसके बाद होता है एनाल। इस तरह से ऊपर से नीचे ये अरेंज रहती है। इस स्ट्रक्चर में हम देख लेते हैं, ये जो स्ट्रक्चर है इसमें देख लेते हैं कैसे अरेंजमेंट है। ये सबसे ऊपर वाला ये है कोस्टा, फिर इसके नीचे ये सब कोस्टा, इसके बाद ये ये रेडियस, ये यहाँ से अराइज होता है, ये रेडियल सेक्टर, ये फिर पूरा। इसके बाद है ये मीडिया, ये यहाँ तक, ये भी। इसके बाद ये है क्यूबिटस, यहाँ से यहाँ तक, और ये है एनाल यहाँ पर। अब हम कोस्टा के बारे में पढ़ लेते हैं। जो लीडिंग एज है विंग्स की, विंग्स की लीडिंग एज पर जो स्ट्रॉन्ग और जो मार्जिनल पार्ट है जो कि अपेक्स तक फैला होता है विंग्स की, उसे ही हम कोस्टा बोलते हैं और ये अनब्रांच्ड रहता है, इसमें ब्रांचेस नहीं रहती है, सिंगल रहता है। इसके बाद है सब कोस्टा, ये सेकेंड लॉन्गिट्यूडनल वेन है और इसमें भी जो पोस्टीरियर सेक्टर जो है सब कोस्टा का, सब कोस्टल पोस्टीरियर सेगमेंट, यही मेन वाला सेगमेंट है, यही जो है मेन लॉन्गिट्यूडनल वेन है। जो सब कोस्टा है वो जो मोस्ट मोस्ट ऑफ हेमे हेमिप्टेरा जो है, हेमिप्टेरा ऑर्डर में सबसे ज़्यादा ये सब कोस्टा रिड्यू रिड्यूस हो जाती है या फिर फ्यूज हो जाती है रेडियस के साथ में। उसके बाद है रेडियस, ये थर्ड वेन है, ये यूजुअली स्ट्रॉन्गेस्ट वेन है विंग्स की और ये विंग्स का सबसे ज़्यादा पोर्शन इसी के द्वारा कवर की होता है विंग्स का।
जो पोस्टीरियर रेडियस है उसको हम जनरली रेडियल सेक्टर बोलते हैं। रेडियल सेक्टर जो है वो पोस्टीरियर रेडियस ही है और इसकी एंड ब्रांचेस जो है वो आर वन से आर फाइव तक रहती है। इसके बाद है मीडिया। ये फोर्थ लॉन्गिट्यूडनल वेन है। इसमें एंटीरियर मीडिया और पोस्टीरियर मीडिया होते हैं और इसमें चार ब्रांचेस रहती हैं। कुछ जो इंसेक्ट हैं उनमें एंटीरियर मीडिया रेडियस के साथ फ्यूज हो जाता है, इसीलिए सिर्फ पोस्टीरियर मीडिया ही इसमें होता है। और ऐसे केसेस में जिनमें एंटीरियर मीडिया फ्यूज हो जाता है रेडियस के साथ में, उन केसेस में जो पोस्टीरियर मीडिया है उसी को हम मीडिया की तरह रिफर करते हैं, मीडिया ही मानते हैं मतलब उसको हम। इसीलिए इसमें एम वन से एम फोर ब्रांचेस हो जाती हैं। इसके बाद है क्यूबिटस। क्यूबिटस जो है फिफ्थ लॉन्गिट्यूडनल वेन है। जो एंटीरियर क्यूबिटस है इसमें फोर ब्रांचेस रहती है और जो पोस्टीरियर क्यूबिटस है वो अनब्रांच्ड रहता है, उसमें ब्रांचेस नहीं रहती है। और ये क्लेवल फोल्ड के पास में ही रहता है पोस्टीरियर क्यूबिटस। इसके बाद है एनाल वेन। क्यूबिटस के पीछे जो वेन्स हैं उसे हम एनाल वेन बोलते हैं। जो एंटीरियर एनाल और पोस्टीरियर एनाल है ये सेपरेटेड रहते हैं एनाल फोल्ड के द्वारा, इनके बीच में एनाल फोल्ड रहती है। न्यूरोप्टेरा में जो एंटीरियर एनाल है वो फ्यूज हो जाती है पोस्टीरियर क्यूबिटस या क्यूबिटस के साथ में। ये स्ट्रक्चर है विंग का। इसमें हम देख लेते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेन्स कहाँ कहाँ कौन कौन सी है और कौन कौन सी ब्रांचेस है उनकी, कितने ब्रांचेस में डिवाइड है। ये है कोस्टा ऊपर वाला जो कि अनब्रांच्ड होता है। इसके बाद है ये सब कोस्टा, इसमें ये टू ब्रांचेस है पोस्टीरियर सब कोस्टा की। ये पोस्टीरियर सब कोस्टा है और इधर ये एंटीरियर है। इसके बाद है ये रेडियस, ये एंटीरियर रेडियस जिसकी दो ब्रांचेस हैं।
और ये है पोस्टीरियर रेडियस, इसकी दो ब्रांचेस डिवाइड है, उसके बाद में इसको चार ब्रांचेस में डिवाइड कर दिया है। ये वन, ये टू, ये थ्री और ये है फोर। इसी पोस्टीरियर रेडियस को हम रेडियल सेक्टर भी बोलते हैं। इसके बाद है मीडिया, ये एंटीरियर मीडिया, ये ऊपर वाला, इसके चार ब्रांचेस है। ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। ये है पोस्टीरियर मीडिया, इसकी भी चार ब्रांचेस है। ये वन, ये टू, ये है थ्री और ये फोर। ये जब एंटीरियर मीडिया इसके साथ में रेडियस के साथ फ्यूज हो जाता है तो ये पोस्टीरियर मीडिया को ही हम मीडिया की तरह ट्रीट करते हैं और इसकी जो ब्रांचेस है उनको हम एम वन से एम फोर तक बोलते हैं। जैसे कि इसमें दिखाया गया है ये एम वन, ये एम पी वन को M one, M P two को M two, M P three को एम थ्री और एम पी फोर को एम फोर। इसके बाद एक क्यूबिटस, ये है, ये एंटीरियर क्यूबिटस, एंटीरियर क्यूबिटस की चार ब्रांचेस है, वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। और ये पोस्टीरियर क्यूबिटस जो कि अनब्रांच्ड है, ये अनब्रांच्ड है। जो पोस्टीरियर क्यूबिटस है वो क्लेवल फोल्ड के पास में ही, ये क्लेवल फोल्ड है, ये ये जो क्यू, क्यूबिटस है पोस्टीरियर और एनाल, एंटीरियर एनाल, इनके बीच में है ये क्लेवल फोल्ड। इसके बाद ये है अपना एनाल, ये एंटीरियर एनाल और ये है पोस्टीरियर एनाल। पोस्टीरियर एनाल को भी फोर भागों में, फोर पार्ट में डिवाइड किया है, ये फोर पार्ट। जो एंटीरियर एनाल और पोस्टीरियर एनाल के बीच में, बीच दोनों को एक फोल्ड डिवाइड करता है जिसे हम एनाल फोल्ड बोलते हैं। ये एनाल फोल्ड है।
और इसके बाद में एंटेरियर जो पोस्टीरियर एनाल और जुगल के बीच में जुगल फोल्ड होता है, ये जुगल फोल्ड है और इसके बाद ये जुगल है जिसको, जिसके फोर पार्ट हैं। ये फोर पार्ट है इसके भी। इस स्ट्रक्चर से आप लोग समझ गए होंगे सारे ब्रांचेस और लॉन्गिट्यूडनल वेन्स के बारे में। जो हाइंड विंग होता है ऑर्थोप्टेरोइड इंसेक्ट के, उनमें लार्ज एनआरएल एनाल एरिया होता है, जहाँ पर जो एनाल ब्रांचेस है वो एक फैन लाइक स्ट्रक्चर बना लेती हैं। इसके बाद है जुगल, ये स्मॉल वेन होती है जुगल एरिया पर, स्मॉल वेन जो जुगल एरिया पर होती है उन्हें हम जुगल बोलते हैं। ये जो है वो न्यूप्टेरा में दिखाई देती है, ये जुगल वेन जो है, जैसे कि हम उस स्ट्रक्चर में यहाँ बताए थे, ये जुगल वेन है ये वाली, जिनको हम जो चार फोर ब्रांचेस थी जिनकी, और ये वाला एरिया जो है वो जुगल एरिया है जिस पर ये वेन है, ठीक है। अब जो वेन क्रेस्ट पर थी उन्हें हम कॉन्वेक्स बोलते हैं और इनको हम प्लस से इंडिकेट करते हैं, और जो वेन थ्रो पर थी उनको हम कॉन्केव बोलते हैं और इनको हम माइनस से इंडिकेट करते हैं। जैसे कि जैसे जो वेन ऊपर है उनको तो हम कॉन्वेक्स बोल देंगे और जो वेन नीचे में है उनको हम कॉन्केव बोलते हैं, बोलते, बोलते हैं मतलब। तो हम स्ट्रक्चर में देख लेते हैं, इस वाले स्ट्रक्चर में, इस स्ट्रक्चर में देखते हैं हम ये कोस्टा जो है ये कॉन्वेक्स हो गया, कॉन्वेक्स वेन हो गई, और सब कोस्टा ये कॉन्केव वेन हो गई। रेडियल एंटीरियर रेडियल जो है, एंटीरियर रेडियस ये कॉन्वेक्स वेन और जो पोस्टीरियर रेडियस है ये कॉन्केव वेन है। इसके बाद एंटीरियर मीडिया ये कॉन्वेक्स वेन और जो पोस्टीरियर मीडिया है ये कॉन्केव वेन है।
क्यूबिटस, एंटेरियर क्यूबिटस कॉन्वेक्स और पोस्टीरियर क्यूबिटस कॉनकेव, और एनाल जो है ये कॉन्वेक्स है। अब एक क्रॉस वेंस, क्रॉस वेन जो है ये ट्रांसवर्स वेन है और ये लॉन्गिट्यूडनल वेव जो है उनको जोड़ती है ताकि विंग्स को एक रिजिडिटी प्रोवाइड कर सके, विंग्स हार्ड हो जाए, इसलिए ये क्रॉस वेन जो है लॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल वेन को जोड़ने का काम करती है। इनका जो नेम है, जो क्रॉस वेन है, इनके नेम जो है लॉन्गिट्यूडनल वेन से कहाँ पर ये आ, कौन सी पोजीशन पर ये ज्वाइन करती है लॉन्गिट्यूडनल वेन को, उस पर डिपेंड करता है इनका नाम। जो ऑर्थोप्टेरा और ओडोनाटा है इनमें तो बहुत सारी वेन्स होती हैं, लेकिन कुछ इंसेक्ट जो अदर इंसेक्ट हैं उनमें डिफिनाइट डेफिनेट नंबर में क्रॉस वेन्स होती हैं, कुछ स्पेसिफिक पोजीशन पर ही ये वेन्स होती हैं। जो स्मॉल वेन्स जो स्मॉल वेन्स होती है जो लॉन्गिट्यूडनल वेन को इंटरकनेक्ट करती है उन्हें हम क्रॉस वेन बोलते हैं। लॉन्गिट्यूडनल वेन की प्रेजेंस के कारण जो क्रॉस वेन है वो एक स्पेस में, इनक्लोज्ड स्पेस में डिवाइड हो जाती है, जिसे हम सेल बोलते हैं। जो इंसेक्ट है ड्रैगन फ्लाई और डेमसन फ्लाई, इनमें एक ओपेक स्पॉट पाया जाता है near the costal margin of the wing. Wings की जो कोस्टल मार्जिन है वहाँ पर एक स्पॉट पाया जाता है ड्रैगन फ्लाई डेमसन फ्लाई में, जिसे हम टेरोस्टिग्मा बोलते हैं, जो कि आर आर ए वन मतलब एंटीरियर आर वन के फर्स्ट प्लस टू और इंटीरियर आर वन के थ्री प्लस फोर वाले पार्ट पर होता है। इस स्ट्रक्चर में ये जो स्ट्रक्चर है इसमें ये ब्लैक स्पॉट है ये वाला, इसे हम टेरोस्टिग्मा बोलते हैं। ये ड्रैगन फ्लाई और डेमसन फ्लाई में पाया जाता है। ये इंटीरियर आर वन की जो वन प्लस टू और थ्री प्लस फोर ब्रांच के बीच में पाया जाता है। इसके बाद हम कुछ जो मेन क्रॉस वेन्स हैं उनके बारे में पढ़ लेते हैं। वैसे तो बहुत सारी क्रॉस वेन्स होती है, लेकिन कुछ ही मेन जो क्रॉस वेन है उनके बारे में हम पढ़ेंगे।
ह्यूमरल क्रॉस वेन ये कोस्टा और सब कोस्टा के बीच में पाई जाती है। ये है कोस्टा और ये सब कोस्टा, इसके बीच में ये जो वेन है ये है ह्यूमरल क्रॉस वेन. इसके बाद है रेडियल क्रॉस क्रॉस वेन, ये जो है आर वन और first four of R S, मतलब रेडियल सेक्टर और एंटीरियर रेडियल के बीच में ये पाई जाती हैं। ये हो गया रेडियल सेक्टर, ये रेडियल सेक्टर की, और ये है अपना इंटीरियर रेडियल जिसे हम आर वन बोलते हैं, इनके बीच में ये रेडियल क्रॉस वेन है। उसके बाद है सेक्टोरियल क्रॉस वेन. ये सेक्टोरियल क्रॉस वेन जो है रेडियल सेक्टर के दो फोर्क के बीच में पाई जाती है। ये रेडियल सेक्टर है, इसका ये पहला वाला फोर्क ये, और उसके बाद में ये दूसरा फोर्क, ये इसके बीच में जो क्रॉस वेन है ये है सेक्टोरियल क्रॉस वेन. इसके बाद मीडियन क्रॉस वेन, ये सेकेंड और थर्ड मीडिया के बीच में पाई जाती है। ये है मीडियन का सेकेंड और ये है थर्ड मीडिया, इन दोनों के बीच में ये क्रॉस वेन जो है ये है मीडियन क्रॉस वेन. इसके बाद है मीडियन क्यूबिटल क्रॉस वेन, जिसको हम एम सी यू से डिनोट करते हैं। ये मीडिया और क्यूबिटस के बीच में पाई जाती है। ये यहाँ से मीडिया स्टार्ट हो रहा है और ये इधर है क्यूबिटस, इसके बीच में जो वेन है ये है मीडिया क्यूबिटल क्रॉस वेन. इसके बाद है रेडियल मीडियन क्रॉस वेन. ये वेन जो है वो रेडियस और मीडिया के बीच में पाई जाती है। ये रेडियस है और इधर ये मीडिया है, इनके बीच में जो ये क्रॉस वेन है ये है रेडियल मीडियन क्रॉस वेन, जिसे हम आर आर एम से डिनोट करते हैं। इसके बाद एक क्रॉस वेन और है जो कि क्यूबिटस और एनआर के बीच में पाई जाती है, जिसे हम सी यू ए से डिनोट करते हैं। ये है क्यूबिटस और ये एनआर, इसे हम क्यूबिटो एनआर क्रॉस वेन भी बोल सकते हैं, क्यूबिटल एनआर क्रॉस वेन भी बोल सकते हैं। ये मेन क्रॉस वेन्स हो गई जो कि लॉन्गिट्यूडनल वेन्स को इंटरकनेक्ट करती हैं।
अब एक रीजन है जहाँ बहुत सारी वेंस होती है क्लेवल फरो के सामने। क्लेवल फरो के सामने एक ऐसा रीजन जहाँ पर बहुत सारी बल्क में क्रॉस वेंस होती हैं, बल्क में वेंस होती हैं, उसे हम रेमिजियम बोलते हैं। उस एरिया को हम क्या बोलते हैं? रेमिजियम। क्लेवल फरो के पीछे वाला जो एरिया होता है उसे हम क्लेवस बोलते हैं, लेकिन हाइंड WING जो है उनमें ये एरिया एक्सपांड हो जाता है जिसे हम वेनस बोलते हैं। हाइंड WING में इस एरिया को वेनस बोलते हैं और ऐसे विंग्स में इस एरिया को हम क्लेवस बोलते हैं। जो लीडिंग एज है विंग्स की उसे हम कोस्टल मार्जिन बोलते हैं, कोस्टल मार्जिन। और जो ट्रेलिंग एज है उसे हम एनाल मार्जिन बोलते हैं। ट्रेलिंग एज को एनाल मार्जिन और लीडिंग एज को कोस्टल मार्जिन बोलते हैं। और आउटर एज को एपिकल मार्जिन बोलते हैं। आउटर एज को क्या बोलते हैं? एपिकल मार्जिन। कोस्टल मार्जिन और एपिकल मार्जिन के बीच के एंगल को एपिकल एंगल बोलते हैं और एपिकल और एनल मार्जिन के बीच के एंगल को एनल एंगल बोलते हैं। और विंग्स के बेस पर जो एंगल होता है उसे हम ह्यूमरल एंगल बोलते हैं। ये विंग्स का इसमें यहाँ बेस पर जो एंगल है इसे हम क्या बोलते हैं? ह्यूमरल एंगल। इसके बाद ये हमारी लीडिंग एज है विंग्स की, इसे हम कोस्टल मार्जिन बोलते हैं। ये ट्रेलिंग एज है जिसे हम एनल मार्जिन बोलते हैं। और ये आउटर एज जिसे एपिकल मार्जिन बोलते हैं। कोस्टल मार्जिन और एपिकल मार्जिन इसके बीच वाला एंगल को एपिकल एंगल बोलते हैं। एपिकल मार्जिन और एनल मार्जिन इसके बीच वाले एंगल को एनल एंगल बोलते हैं। ये ह्यूमरल एंगल तो बेस एंगल हो गया, बेस पर जो एंगल बनता है उसे हम ह्यूमरल एंगल बोलते हैं। Thank you guys for watching this video. अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना और कमेंट करना।